बिते बर्षों में, Women-led Development Model पर हमने काम किया है। Innovation हो, Employment हो, Entrepreneurship हो, हर सेक्टर में महिलाओं के कदम बढ़ते जा रहे हैं। महिला ये सिर्फ भागी जारी बढ़ा रही हैं, महिला ये नेत्रुत पर दे रही है। आज अनेक शेत्रों में, आज हमारे रक्षा शेत्र में देखिए, हमारा Air Force हो, हमारी Army हो, हमारी Navy हो, हमारा Space Sector हो, आज हमारी महिलाओं का हम दमखम देख रहे हैं। देख के लिए हैं, लेकिन दूसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती हैं। और मैं आज लाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूं। एक समाज के नाते हमें गंबीरता से सोचना होगा, कि हमारी माता और बेहन और बेटियों के प्रती जो अत्याचार हो रहे हैं। उसके प्रती देश का अक्रोस है, जन सामने का अक्रोस है। इस आक्रोस को मैं महसूस कर रहा हूँ, इसको देश को, समाज को, हमारी रवच्च सरकारों को गंबीरता से लेना होगा, महिलाओं के विरुद्ध, अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो, रख्षसी कृत्य करने के वालों को, जल्द से जल्द कड़ी सजाँ हो, वो समाज में विश्वात पैदा करने के लिए जरूरी है। मैं ये भी बताना चाहूंगा, कि जब बलातकार की महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती हैं, तो उसकी बहुत चर्चा होती है, बहुत प्रचार होता है, मिडिया में छाया रहता है। लेकिन जब ऐसे राक्षेसी मनोवृत्ती व्यक्ति को सजा होती है, तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती है, कौन में कहीं पढ़ा रहता है। और मुझे लगता है कि डर पैदा करना बहुत जरूरी है।